गाइस इंडिया ने चाइना की अफवाज को सही पकड़ के धोया गाइस। धोया का लफ्ज़ मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ गाइस, वाकई में धोया, बांध कर धोया गाइस।
चाइना को अगर हम कन्फ्रंट कर सकते हैं तो India is the only country, और उसकी वजह से अमेरिका उनके पीछे पीछे है।
इंडिया बड़ा मुल्क है दुनिया का, मतलब आधी दुनिया तो आपके पड़ोस में है।
ये चाइना फौज इंडिया के इलाके में घुस आई थी तो सारे इंडियन फौजियों ने पकड़ लिया उन्हें, पकड़ के देखें ये मार रहे हैं फौजी चाइनीज़ को।
देखें, ये तो हकीकत है कि भारत की इस वक्त जो पोजीशन है पूरी दुनिया के लिए बहुत अहमियत की हामिल है और हर मुल्क उस ताल्लुकात बनाना चाह रहा है। खुद गल्फ़ कंट्रीज़ जो हैं, हमारे मुस्लिम ममालिक जो हैं, वो भी ताल्लुकात बनाना चाह रहे हैं।
और जब ये सारा सिलसिला सेटल हो जाता है तो फिर हमें अपनी फिक्र करनी चाहिए।
जो इंटरनेशनल लेवल पर भी पाकिस्तान तन्हाई का शिकार दिखाई दे रहा
है। एक तरफ इंडिया का प्रॉब्लम, उधर अफगानिस्तान के साथ आपकी डिप्लोमेसी कामयाब नहीं हो रही, ईरान के साथ आपके वैसे ही कोई अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं, बुरे नहीं हैं मगर अच्छे भी नहीं हैं। तो मतलब है सारे बॉर्डर्स पे प्रॉब्लम।
सारे बॉर्डर्स ही जो है
उन्होंने बाकायदा डिक्लेयर किया हुआ है अपनी सीईसी में कि पाकिस्तान एक गैर फितरी रियासत है, ये ख़त्म हो जाएगी, नहीं होगी तो बज़ोर शमशीर ख़त्म कर दी जाएगी।
चीज़ को बड़ा गौर से देखता है कि जब दुश्मन तड़ी लगा रहा है और इधर आपके हुक्मरान खामोश होकर बैठे हुए।
हमें चपेट पड़ती है ना बाहर से, फिर हम चीखें मारते हैं, वो देखो उसने ये कर दिया, ये कर दिया।
तो उन्होंने अमृतसर तक नहीं रहना, फिर उन्होंने अमृतसर तक नहीं रहना।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है। दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में भारतीय सेना के जवानों के साथ हुई झड़प और खदेड़े जाने के बाद चीन की हालत पतली दिख रही है और अब बौखलाए चीन ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाली हरकत कर दी है। चीनी सेना ने मंगलवार को एक बयान जारी कर इस पूरे घटनाक्रम के पीछे भारतीय सेना को जिम्मेदार ठहराया। चीनी सेना ने कहा कि भारतीय सैनिकों ने हिमालय में एक विवादित सीमा पार की और चीनी सैनिकों के बीच अवरोध पैदा किया। आपको यहां बता दें कि इससे पहले चीनी विदेश मंत्रालय ने एक लाइन का बयान जारी किया था जिसमें कहा गया था कि एलएसी पर हालात स्थिर और नियंत्रित है। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने एक पत्रकार वार्ता में कहा कि दोनों पक्षों ने राजनयिक और सैन्य चैनलों के माध्यम से सीमा संबंधी मुद्दों पर सुचारू संपर्क बनाए रखा है। अब पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि भारत ने तो चीनियों की ये हालत कर दी है कि वह मुंह दिखाने लायक नहीं रहे हैं।
गाइस इंडिया ने चाइना की अफवाज को सही पकड़ के धोया गाइस। धोया का लफ्ज़ मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ गाइस, वाकई में धोया, बांध कर धोया गाइस। ये वीडियो पाकिस्तान के अंदर और इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, पूरी दुनिया के अंदर वायरल हो रही है ये वाली वीडियो जो कि इंडिया और चाइना के दरमियान झड़प हुई है। गाइस ये मसाइल कब हल होंगे दोनों मुल्कों के? अब तीसरे मुल्क भी पाकिस्तान और इंडिया, इंडिया और चाइना, इन तीनों मुल्कों के मसाइल कब हल होंगे? सर बेसिकली मेरा आज का आपसे बात करने का पर्पस ये है कि एक बंदा या कोई एक कौम आपके घर पर आपके बगैर बताए हुए आपसे लड़ने के लिए, आपकी ज़मीन छीनने के लिए घुस आती है, तो आप उसके साथ क्या करेंगे?
कब्जा ग्रुप कहना चाह रहे हैं आप कि कोई कब्जा ग्रुप आपके ग्रैब करता है आपकी लैंड, तो उसके लिए जब बंदे के ज़मीन होती है ना जब अपने पास, तो वो इस चीज़ इन चीज़ों के लिए भी तैयार रहता है।
हाँ जी, बिल्कुल सर।
करूँगा।
इससे रिलेटेड एक कौम है जो कि दूसरी कौम के घर में घुस रही है कि उनकी ज़मीन छीनने के लिए ज़बरदस्ती, ज़ोर ज़बरदस्ती। यही मसला मैं जो जिसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ उसके रिलेटेड एक वीडियो है। मैं जो चाइना और इंडिया का जो केस चल रहा है उसके रिलेटेड है सर। ये मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, सिंपल सी वीडियो, छोटी सी। ये देखें वहाँ पर क्या चल रहा है। ये चाइना फौज इंडिया के इलाके में घुस आई थी तो सारे इंडियन फौजियों ने पकड़ लिया उन्हें। पकड़ के देखें ये मार रहे हैं फौजी चाइनीज़ को। ये देखें ये तारों से बांधा हुआ है चाइनीज़ को।
अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, ये जो चाइनीज़ को इन्होंने मारा है, या आप बकौल आपके, या आपने वीडियो दिखाई है, डेफिनेटली ये कोई फेक वीडियो नहीं है, लेकिन चाइनीज़ इतने भी वो नहीं है हलवा कि वो उनको तारों के साथ बांध के जी ये कर रहे हैं और वो कर रहे हैं।
जी
इंडिया और चाइना के क्लैशेज़ हुए हैं। अ, अब ये कहा जा रहा है कि शायद एलओसी के ऊपर भी थोड़ा-सा अ, जिसे कहते हैं गर्मा-गर्मी हो और हीट अप किया जाए। सर क्या देख रहे हैं फ्यूचर में कि चाइना क्या चाहता है? हिंदुस्तान क्योंकि ज़्यादा तेज़ी से प्रोग्रेस कर रहा है, अगर हम चाइना को देखते हैं, पाकिस्तान से तो ख़ैर बहुत ही आगे है, लेकिन इस वक़्त चाइना से भी आगे है, तो क्या इन फ्यूचर आपको नज़र आ रहा है?
देखें, इस वक्त जो भारत की तरक्की है वो तो नजर आ रही है, तो रिटन एवरीवेयर। जिस तरीके से उन्होंने चीजों को मैनेज करते हैं, IT, they are almost have a monopoly on IT business. फिर उनका उनका क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, उनका डायस्पोरा इस वक्त अमेरिका के अंदर उनका कंट्रोल, यहाँ पे जितनी बड़ी कंपनियों के सीईओ हैं वो सारे इंडियन हैं, वो सारा बिजनेस चाइना से खींच कर इंडिया लेके जा रहे हैं। ये सारी चीजें, सारे इंडिकेशंस हैं कि उनकी तरक्की अगले फ्यूचर में राइज करेंगे। और दूसरा सबसे बड़ा जो एक उन, उनका एक एज है जिसमें वो बहुत आगे हैं एशिया में, अमेरिका को उन्होंने बावर करा दिया है कि चाइना को अगर हम कन्फ्रंट कर सकते हैं तो India is the only country, और उसकी वजह से अमेरिका उनके पीछे पीछे है। तो ये उसी उन्हीं चीजों को रिएक्शन है कि China was looking weak, he was they were looking defensive, लेकिन मेरे ख्याल में China wanted to tell them कि it's not that easy, we are still strong. और दूसरा एक मैं यहाँ पे ये बताना, जो चाइना की इकोनॉमी is suffering badly, उनका जीडीपी ग्रोथ बहुत नीचे है, और उसके बाद उनका अभी तक कई बड़े शहर जो हैं वो कोविड की वजह से बंद हैं, सप्लाई चेन रिस्टोर नहीं हो रहा। तो ये उनकी बौखलाहट की निशानी लग रही है कि they are getting panic and frustrated, जो भारत के साथ उन्होंने जो बॉर्डर पे कुछ किया है। लेकिन इससे हासिल कुछ नहीं होगा क्योंकि both countries are strong militarily.
और भारत जो है मैं समझता हूँ कि they are ready as well अगर कुछ हुआ भी, लेकिन होगा कुछ नहीं। This was झड़प छोटी सी होगी क्योंकि बोथ कंट्री समझते हैं अगर they will engage into the bigger conflict of war their economies will collapse. So मेरे ख्याल में ये सिर्फ एक छोटा सा शो ऑफ ही था to show off the power. और लेकिन चाइना चाइना को इंटरनल फ्रस्ट्रेशंस है कई फ्रंट पे, उसकी वजह से मेरे ख्याल में this is what they are doing. पिछले दिनों पे जिस तरह कहा इकानमी भी उनकी ठीक नहीं है, सप्लाई चेन भी है, पॉलिटिकल भी उसमें इन्हीं सारी वजूहात की वजह से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी अंदर उनके है, इज़्तिराब मौजूद है चाइना के अंदर। तो मेरे ख्याल में उसी वजह से ये मुख्तलिफ जो ममालिक हैं ऐसी चीजें करके अपनी अवाम की तवज्जो असल मसाइल से हटाकर किसी और पे करना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में this is this was one of that kind of thing.
अब लेटेस्ट जो उसने पाँच अगस्त उन दो हज़ार उन्नीस को किया और हमने वो भी तकरीरों की नज़र कर दिया। अब वो इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के इलाका जो है श्रीनगर और उस इलाके में, उसने उस इलाके के हियती तब्दील करने का काम शुरू किया हुआ है और चेंज हो रहा है उसमें, डेमोग्राफी चेंज हो रही है, उन्हें प्रॉपर्टी लेने का राइट दे दिया है, वहां पर वो इन्वेस्टमेंट लेके आ रहे हैं।
ठीक है। हम्म। हम्म हम्म।
और नेक्स्ट स्टेज पे ये तो राजनाथ सिंह ने एक जो बात की उससे पहले उनके जो नॉर्दर्न कमांड कमांडर है बड़ा वाज़ेह कह चुके हैं कि हमारी तो जो असेंबली है, उनकी जो लोकसभा है, उसने करारदाद पास की हुई है कि जब भी हमें मौका मिलेगा हम गिलगित बल्तिस्तान और उसके बाद आज़ाद जम्मू कश्मीर हम जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक है जिसका उसको लेके छोड़ेंगे इसको।
जी। हम्म।
हमें तो बस हुक्म की इंतजार है, जब हुक्म होगा हम कर लेंगे काम। वो तो यहाँ तक बात कर रहे हैं, हम कहाँ बैठे हुए हैं?
जी। हम्म।
हम तो आपस में लड़ के एक दूसरे का गला ही नहीं छोड़ रहे, हम क्या करेंगे इसके लिए?
ठीक है। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा राना साहब, 1971 के बाद शायद ये पहली बार है कि इस कदर पोलराइजेशन है, हालात इस कदर ख़राब हैं, डिफ़ॉल्ट की बातें हमारे अपने वुज़रा कर रहे हैं और जो इंटरनेशनल लेवल पर भी पाकिस्तान तन्हाई का शिकार दिखाई दे रहा है, स्पेशली इंडिया को लेकर। जब जब हमने आलमी बरादरी से मुतालबा किया, चाहे वो कश्मीर का इशू हो या कोई और मामला है।